नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज क्लिक पर। मैं हूं आपकी होस्ट नीलू व्यास। आज पॉइंट ऑफ़ व्यू में बात करेंगे पंजाब के चुनावी रण की। 117 सीटें हैं पंजाब पर, पंजाब में, और एक मल्टी कॉर्नर्ड कॉन्टेस्ट 2022 में देखा जा रहा है और एक थर्ड एंट्रेंट है इस बार। हमेशा देखा जाता था कि या तो अकालीज की सरकार बनती थी या तो कांग्रेस की, लेकिन जो एक इलेक्शन मोनोटनी होती है उस मोनोटनी को ब्रेक किया है आम आदमी पार्टी ने। और लेकिन आम आदमी पार्टी क्या वो कमाल दिखा पाएगी, क्या कांग्रेस सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन पाएगी, ये सारे सवाल लोगों के जहन में अभी चल रहे हैं। लेकिन जितने भी ओपिनियन पोल्स आए हैं उनके मुताबिक आम आदमी पार्टी को बढ़त मिलती हुई दिख रही है। लेकिन क्या आम आदमी पार्टी सरकार बना पाएगी, क्या Channi की लोकप्रियता कांग्रेस को वापस दोबारा सत्ता में लेकर आएगी? आज की चर्चा शुरू करती हूं अपने दो खास मेहमानों के साथ। हमारे साथ जुड़ रहे हैं कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता गुरदीप सप्पल। आपका बहुत बहुत स्वागत है न्यूज़ क्लिक पर गुरदीप। और हमारे साथ जुड़ रही हैं आम आदमी पार्टी की प्रवक्ता रीना गुप्ता। रीना, वेलकम. मेरा सवाल गुरदीप से है पहले कि गुरदीप, कांग्रेस का जो कॉन्फिडेंस है कि वो दो तिहाई बहुमत से वो सरकार बनाएगी, अभी मैंने Channi जी का इंटरव्यू भी किया था, उनका भी यही कहना था, इस कॉन्फिडेंस का कारण क्या है? क्योंकि जितनी भी जगह मैं गई हूँ वहाँ ग्राउंड पर कांग्रेस मुझे कहीं नजर नहीं आ रही है।
नीलू, पहले तो जो आपने शुरू किया इंट्रोडक्शन में कि एक नई पार्टी की एंट्री हुई है, अब आम आदमी पार्टी नई नहीं है। मैं रीना जी की तरफ से जवाब दे देता हूँ, ये उनका चौथा चुनाव है। उनकी एंट्री 2014 में हो गई थी, जहां वो प्रमुख दल बन के उभरे थे। 17 में वो कांग्रेस के बाद सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरे थे। 19 में वो बड़ी पार्टी बन के उभरे थे लोकसभा चुनाव में। अब ये उनका चौथा चुनाव है और इन तीन चुनावों की एक खास बात है, इस बात में कोई दो राय नहीं कि आम आदमी पार्टी की वहां पे जगह बनी, लेकिन दूसरी बात यह भी है कि जितनी जगह बनी उससे ज्यादा वो दिखाई देती है। पिछले चुनाव के अंदर जो 2017 में हुआ था, तमाम ओपिनियन पोल तिरानवे से 100 सीट उनको दे रहे थे, 48% वोट दे रहे थे, सीट आई 20, वोट आए 23%। और वो 23% वोट भी उन जो अभी 2021 में लोकल बॉडी चुनाव हुए वो कम होते होते करीब आठ परसेंट, सात से आठ परसेंट पे रह गया और 92% सीटों पे ये लोग हारे थे जो इन्होंने पूरे प्रदेश के अंदर चुनाव लड़ा था लोकल बॉडीज के अंदर। तो आम आदमी पार्टी का ये रिकॉर्ड भी सबको दिखता है। दूसरी तरफ ये भी दिखता है कि 14 में जो उनके एमपीज जीते थे वो सब पार्टी छोड़ गए, तीन चार में से 3 एमपी। जो 20 एमएलए जीते थे उनमें से आधे पार्टी छोड़ गए, जो इनके प्रदेश अध्यक्ष थे पहले वो छोड़ गए, जो दूसरे अध्यक्ष थे वो छोड़ गए। इनके तमाम बड़े नेता एक एक करके जिनको इन्होंने चेहरा बनाया पिछले 7-8 साल में, वो आज इनकी पार्टी के साथ नहीं है। और वो इसका कारण है, इसका कारण है क्योंकि ये पार्टी प्रचार में इतना अंधाधुंध खर्च करती है कि उसका जमीन की सच्चाई से कोई लेने देना नहीं होता। यही पिछली बार गोवा में भी दिखा था हम लोगों को, बड़ी बहुत बड़ी पार्टी बनके उभर रहे थे, लेकिन 30 सीट लड़े और 29 पे जमानत जब्त हुई और 30 के 30 हारे।
ओके,
तो ये जो दिखता है, ये इसमें काफी कुछ पैसे का प्रचार भी है। और आम आदमी पार्टी जो कहती है कि बहुत ईमानदार पार्टी है, उसके पास ये पैसा कहाँ से आता है, इसका आज तक ना केजरीवाल जी ने जवाब दिया है, ना रीना जी ने जवाब दिया है। कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टी जिसने कि करीब 5 दशक देश पर राज किया, आज भी छह-छह राज्य सरकारें हमारे पास हैं, कोएलिशन मिला के, हमारे पास इतना पैसा नहीं होता है। ये एक सिटी स्टेट चला के इतना पैसा खर्च कर पाते हैं, इसका जवाब यही दे सकते हैं, मैं नहीं दे सकता।
चलिए रीना जी से जी रीना जी, इतना पैसा आज आम आदमी पार्टी की तरफ के पास कैसे आ रहा है कि आप इतना प्रचार और प्रसार कर रहे हैं? यही Modi जी का जब प्रचार और प्रसार होता था तो आप उनके ऊपर उंगलियां उठाते थे कि देखिए Modi जी कितना प्रचार और प्रसार कर रहे हैं। आज उसी बिल्कुल लेवल का एक प्रचार और प्रसार आपकी पार्टी भी कर रही है, कहाँ से पैसे आ रहे हैं?
बहुत इंटरेस्टिंग बोला गुरदीप जी ने, उन्होंने आम आदमी पार्टी की सारी खामियां गिना दी, क्या प्रॉब्लम्स चल रही हैं। इनकी तो पार्टी के Chief Minister ही छोड़ के भाग गए, तो इस पार्टी के बारे में और मैं इससे ज्यादा क्या बोलूंगी, उनके Chief Minister छोड़ के भाग गए। Channi जी इतने डरे हुए हैं कि वो दो सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं, और आज मैं आपके चैनल पे कहना चाहूंगी कि दोनों सीटों से उनकी जमानत जब्त होने वाली है। दूसरी बात, गुरदीप ने बहुत अच्छी बात कही कि इतने सालों से कांग्रेस ने राज किया है, वाकई इन्होंने राज ही किया है। इन्होंने जो Punjab का जो इन्होंने Punjab को जो लूटा है, अगर हम Punjab की हिस्ट्री देखें पचास साल की, तो पच्चीस छब्बीस साल अकालियों ने राज किया और पच्चीस छब्बीस साल कांग्रेस ने राज किया है। और आप Punjab की आज हालत देखिए, there used to be a time where per capita GDP of Punjab used to be the highest in the country. Punjab की तुलना लोग जापान से करते थे, इतना प्रॉस्परस, इतना अमीर प्रदेश था, उसको आप किस कगार पे ले आए कि आज वहां पे रेता घोटाला है, ट्रांसपोर्ट घोटाला है, नौकरियों का घोटाला है, और तो और जो आपने Chief Minister बदले एक सौ ग्यारह दिन में, वो Chief Minister इतने अमीर हो गए कि उनके भतीजे के घर से करोड़ों रुपए कैश में निकल के आ गया। तो ये तो Punjab का हाल किया भारतीय जनता पार्टी ने। अगर इन्होंने पिछले पांच साल में कुछ किया होता तो आज Punjab की हालत इतनी बुरी नहीं होती। नीरू जी, Punjab के पास इस समय अगर आप देखें, सारे स्टेट्स का कंपैरिजन करें, Punjab के पास सबसे ज्यादा कर्जा है। सिर्फ कांग्रेस के ही काल में तीन लाख करोड़ का कर्जा बढ़ा है Punjab पे। कर्जा कहाँ गया? Punjab के जितने कांग्रेस के नेता थे वो तो सब दिन पे दिन अमीर हो गए और Punjab की आवाम गरीब होती रही। इनके नेताओं की बड़ी बड़ी कोठियां बन गई, स्विस बैंक अकाउंट खुल गए। तो पहले तो ये बताएं कि Punjab का जो इन्होंने पांच साल में जो लूटा है Punjab को, वो सारा Punjab का पैसा कहाँ गया? अमरिंदर जी ने गुटखा साहिब पे कसम कसम खाई थी कि मैं ड्रग माफिया चार चार हफ्ते में बंद कर दूंगा।
सबको स्मार्टफोन दूंगा, सबको नौकरियां दूंगी दूंगा। आज आप जरा जाइए पंजाब के यूथ से पूछिए क्या बुरी हालत है। जो नशे में पंजाब को डुबोया है वो किसने डुबोया है? वो सब इनकी जो मिल बांट के जो सरकार चलती है ना, पहले तुम खाओ फिर पहले मैं खाऊं, एक दूसरे पे आरोप लगाओ लेकिन किसी को भी जेल में मत भेजो। वो ही वही कारण है कि पंजाब की आज इतनी बुरी हालत है। और पंजाब में आप जाके देखिए आज जिस तरह का पंजाब में प्यार आम आदमी पार्टी की सरकार, आम आदमी पार्टी को मिल रहा है, मैं आपके चैनल पे पूरी जिम्मेदारी से बोल रही हूँ कि पूर्ण बहुमत से पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने वाली है। और हम बिल्कुल
चलिए, आपने जितनी आपने जितनी प्रॉब्लम्स गिनाई हैं कि जो ये प्रॉब्लम्स हुई थी कांग्रेस की तरफ से, तो आप शायद ये वायदे ज़रूर कर रहे होंगे लोगों को कि हम ये सारी प्रॉब्लम्स को हम दूर कर देंगे अगर सरकार में आएंगे। लेकिन मैं जवाब अब गुरदीप से लूंगी, जिन बातों को आपने रेज किया कि गुरदीप क्या कहेंगे जो ये बातें करप्शन, भ्रष्टाचार की हो रही हैं, जो वायदे तमाम कांग्रेस ने किए थे वो आज वायदे पूरे नहीं हुए हैं, and is that the reason why really Congress seems to be on a back foot? चाहे वो Amarinder Singh हो, चाहे नवजोत सिद्धू, एक इंटरनल फैक्शनलिज्म की भी बात बार बार आती है कि कांग्रेस अपने नेताओं को नहीं संभाल सकती है। जमीन पर भी जब वहां पर मैंने लोगों से बात किया तो उन्होंने कहा कि सिद्धू जी ने पूरी पार्टी का सत्यानाश कर दिया है। This was a common refrain which I heard from the people. So how is really Congress going to defend itself and how are you really going to show your face to the people?
Reena ji, पहले तो जो टूट फूट की बात करें, टूट फूट की बात आम आदमी पार्टी नहीं कर सकती। इनके तो आधे से ज्यादा नेता इंक्लूडिंग एमपी एमएलए जब से पार्टी बनी है पंजाब में छोड़ चुके हैं। मैं राष्ट्रीय बात ही नहीं कर रहा हूं, सबको पता है कौन कौन छोड़ गए हैं, उसको रिपीट करने की जरूरत नहीं है। आधे से ज्यादा एमएलए, तीन चौथाई एमपी, इनके प्रदेश अध्यक्ष, जैसा मैंने कहा। लेकिन इन्होंने बातें बहुत सारी की, बोला कि 45 साल में लूटा है। अब रीना जी चूंकि पंजाब से नहीं आती हैं, शायद मैं मान के चल रहा हूं, उनको पंजाब की इतिहास नहीं मालूम। 45 साल पहले रीना जी पंजाब पिछड़ा हुआ था, जापान नहीं था। और अगर जापान था भी तो हमारी ही पार्टी ने बनाया था, पहली बात। लेकिन दूसरी बात, तब हरित क्रांति नहीं हुई थी। हरित क्रांति कांग्रेस पार्टी ही लेके आई थी, जिसने पंजाब को ऊपर ले गए। और एक ऐसा स्टेट जिसने टेररिज्म को झेला, पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म था, जिसने इतना बुरा वक्त काटा, उस पार्ट, उस स्टेट के लोगों ने फिर भी देश के हर इंडिकेटर पे तरक्की करते हुए टॉप पे जगह बनाई रखी। जब आप ये कहते हैं कि किसी ने कुछ नहीं किया, तो आप उस स्टेट के लोगों का भी तौहीन कर रहे हैं, उनके जो उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है उसके भी आप बदनामी कर रहे हैं। ये ठीक नहीं है। और उसमें लोग, वहां की जनता और वहां के नेता, चाहे कोई भी नेता हो, वो सब शामिल है।
जितने बुरे दौर से आप पूरी दुनिया में टेररिज्म का इतिहास उठा के देख लीजिए, आयरलैंड से लेके श्रीलंका तक, टेररिज्म से लड़ना आसान नहीं होता है। कांग्रेस पार्टी ने कुर्बानियां दी, कुर्बानियां, हजारों लोग मारे गए कांग्रेस पार्टी के, उसके बावजूद पंजाब में टेररिज्म खत्म हुआ और वो एक तरक्की पसंद स्टेट बना। इस बात को बाहर वाले कभी नहीं समझ सकते हैं। दूसरी बात, आपने बहुत सारी बातें कर दी, Education की, ट्रांसपोर्ट की, हर चीज की, एक एक करके चलें। अब स्विस बैंक की बात तो आप छोड़ दीजिए, आपने फिर ये तो जुमला जिसपे Arvind Kejriwal जी ने पार्टी बनाई थी और वो और Modi जी आज पिछले आठ साल से राज कर रहे हैं अपनी अपनी जगह पे, और राज ही बोलूंगा क्योंकि आप लोग तो राज ही कर रहे हैं, आपके यहाँ तो डेमोक्रेसी है नहीं, जो भी आवाज उठाता है उसको बाहर कर देते हैं। लेकिन, लेकिन अब तो स्विस बैंक की बात तो Arvind Kejriwal जी भी नहीं करते हैं। पिछले आठ साल में स्विस बैंक को लेकर वो उस लोकपाल के पास भी एक भी अर्जी लेके नहीं गए जिस लोकपाल के लिए पूरे देश में उन्होंने संघर्ष किया था। आज शायद उनको लोकपाल का नाम भी नहीं पता, नहीं पता होगा, क्योंकि एक फर्जी इंस्टीट्यूशन के लिए वो लड़े और उसको फिर मुख्यमंत्री बना के भूल भुला दिया। आज आप, आप वो करप्शन की बात नहीं करते हैं। बात किस किस की कर रहे हैं आप? आप एक एक चीज जो आपने बोली, Education की बात, Health की बात, आपको ये मालूम होना चाहिए कि Education में पंजाब आज भी दिल्ली से आगे है, जो स्टेट आप रूल कर रहे हैं आज भी आगे है। और, और मैं बता सकता हूं, मैं बता सकता हूं इसको, आज दिल्ली में आप लोग आज स्मार्ट क्लासेस की बात कर रहे हैं। पिछले साल अगस्त में सिसोदिया जी ने बोला दिल्ली के हर स्कूल में स्मार्ट क्लास होगी। पंजाब में उन्नीस हजार स्कूल है, पिछले साल तक बारह हजार स्कूल में
मैं मैं बोलूं Neeru ji?
I'll come to you. I'll, I'll come to you, Reena, after this.
Smart classes, बारह हजार स्कूलों में स्मार्ट क्लासेस हो चुकी थी, हो चुकी थी।
I'll come to you. Yes.
ये बात तो सच है। आज दिल्ली के अंदर एक हजार इकतीस स्कूल हैं, एक सौ छियानवे प्रिंसिपल्स उसमें, बाकी में प्रिंसिपल ही नहीं है। बाईस हजार लोग टीचर्स कॉन्ट्रैक्ट पे आपके हैं। पंजाब में ऐसा नहीं है, पंजाब में स्कूल्स हैं, पंजाब में टीचर्स हैं, और यही वजह है क्योंकि आप टीचर नहीं रखते, आप प्रिंसिपल नहीं रखते, तो आपके टाइम पे दिल्ली में जो पब-, अ, सरकारी स्कूल है उसमें बच्चों की संख्या गिर गई है, गिर गई है, पौने अठारह लाख से सवा सोलह लाख पे आ गए हैं आप। और पंजाब में पिछले दो साल में छह लाख बच्चे सरकारी स्कूल में बढ़ गए हैं, क्योंकि पंजाब की Education व्यवस्था काम कर रही है, आपके यहाँ की तरह केवल विज्ञापन नहीं कर रही है, आपके यहाँ कम हुए हैं। और दिल्ली में भी आपने रिजल्ट खराब किया है Education में। जब कांग्रेस की सरकार थी, और ये गूगल कीजिएगा रीना जी मेरे इस प्रोग्राम के बाद, 2012-13 पे सरकारी स्कूल का रिजल्ट 99.45% आया था, 99.45%। 2012-13 में आपकी सरकार नहीं थी, अरविंदर लवली Education मिनिस्टर थे, शीला जी सीएम थी। आपके आने के बाद गिरते गिरते पिछले साल वो 82.61% पे आ गया रिजल्ट। इस साल बढ़ के फिर से 97 हुआ क्योंकि एग्जाम नहीं हुए, स्कूलों में मार्क्स दिए गए। लेकिन आपके टाइम पे स्कूलों में बच्चों की संख्या कम हुई, आपके टाइम पे स्कूलों में रिजल्ट गिरा, आपके टाइम पे स्कूलों में प्रिंसिपल नहीं रहे, आपके टाइम पे पैरा टीचर्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स हैं। और आप पंजाब से बात करते हैं, पंजाब इस हर इंडिकेटर पे आपसे बहुत आगे है, क्योंकि वहां पे कभी गए नहीं।
मैं बोल दूं अब नीरू जी?
बताइए।
और और आपने बहुत सारी बातें बोली, एक एक मैं उनका जवाब दे दूं, वो आपके पूरा टाइम है, वन टू वन ही है, इसमें तू तू मैं मैं की गुंजाइश भी नहीं है, आप भी आराम से बोलिए, मैं भी आराम से बोलूंगा।
हाँ,
इसी तरह से ट्रांसपोर्ट की बात करें आप, कितना संघर्ष किया पंजाब के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने कि Arvind Kejriwal जी वहां की सरकारी बसों को दिल्ली एयरपोर्ट तक आने दें। बोलते रहे, आते रहे, लेकिन Arvind Kejriwal जी वहां प्राइवेट बसों को अलाउ करते थे, सरकारी बसों को नहीं आने देते थे। ये बात तो सब सच है, इसमें तो कोई झूठ नहीं है। घोटाले की बातें आपके सिर्फ जुमले रहते हैं, क्योंकि जुमले के दम पे ही आपने अपनी पूरी पार्टी खड़ी की है। और साथ ही नशे की बात, पिछली इलेक्शन में मजीठिया के खिलाफ कितना कैंपेन आप लोगों ने किया था और माफी Arvind Kejriwal ने मांगी, हमने तो नहीं मांगी। हमने तो उस पर इंक्वायरी कमेटी बिठाई, इंक्वायरी कमेटी ने रिपोर्ट दी, दो साल बिकॉज वो हाई कोर्ट ने उस पर सील किया हुआ था, कोई कार्रवाई नहीं हुई। Chief Minister हटने के बाद हमने हाई कोर्ट में जाकर फिर से किया और उन पे एफआईआर किया। लेकिन आपके मुख्यमंत्री जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने तो माफी मांगी थी। और इस सब के बाद आखिरी बात नीलू, आखिरी बात, इन्होंने मेरी बात का जवाब नहीं दिया कि इतना पैसा आम आदमी पार्टी के पास कहां से आ रहा है।
तो रीना जी ये जो नहीं, ये जितना
और उसमें एक चीज मैं बता दूं रीना जी, पिछला चुनाव भी आपने पूरे जोर शोर से लड़ा था और आप लोग कहते हैं कि आपको पब्लिक से पैसा आता है, आता होगा, कोई मैं इस पे विरोध नहीं करूंगा, लेकिन आज पांच साल के बाद फैक्ट ये है कि उस इलेक्शन में ईयर में आपने कुल आठ करोड़ अपनी आय दिखाई है और खर्चा कितना किया है पूरा स्टेट जानता है। पिछले साल आपकी टोटल आय जब दिल्ली चुनाव हुआ था सैंतीस करोड़ आम आदमी पार्टी ने आय दिखाई है। सैंतीस करोड़ के तो आपके अखबार के विज्ञापन हो सकते हैं, उससे ज्यादा है। जो होर्डिंग आप लगवाते हैं उससे अलग लगाते हैं। तो कौन सा काला धन है जिससे आप चुनाव लड़ रहे हैं? आप लोग बात करते हैं क्योंकि ये तो पब्लिक डोमेन में, एडीआर की साइट पे जाइए, इलेक्शन कमीशन की साइट पे जाइए, आम आदमी पार्टी ने कितना पैसा रिसीव किया है पिछले साल सैंतीस, उसके पहले दस करोड़, उसके पहले आठ करोड़। ये पैसा कौन सा आप लगा रहे हैं? ये देश को बताएंगे केवल भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार करके ही काम चला देंगे?
तो अब रीना जी से सुनते हैं। रीना जी, अब जो चीजें पॉइंट वाइज गुरदीप ने बताई है, पहले तो Health Education के बारे में जो उन्होंने कहा, क्या आप उस डेटा को नहीं, आपने Education के बारे में जो बातें गुरदीप ने कही हैं, क्या आप उस डेटा को डिसोन कर सकती हैं?
Health पे मैं बोलूंगा।
क्या आप ये कहेंगे कि ये डेटा गलत है? और अगर गलत नहीं है तो are you misleading the people of Punjab? Is Aam Aadmi Party misleading the people of Punjab? Because you all are saying कि हमारी जो सक्सेस रेट है देखिए दिल्ली में कितनी है, उसी मॉडल को हम पंजाब के लिए रेप्लिकेट करेंगे। So which means by that standard you are clearly misleading the people.
See, the people of Punjab are very smart. Let's not say that uh, the people of Punjab will get fooled. You know, Punjab और दिल्ली बिल्कुल पास पास है। जितने पंजाबी लोग हैं उनके अधिकतर रिश्तेदार दिल्ली में रहते हैं, उनको पता है दिल्ली में किस तरह का काम है, पहली बात। दूसरी बात, अगर पंजाब में Education में इतना अच्छा काम हुआ था तो शुरू में जब कैंपेन शुरू हुई थी तो हम लोगों ने कोशिश करी थी कि हम पंजाब के कुछ स्कूल्स देख, देखने जाएं।
Channi जी ने फोन करके सारे जिलों में बोल दिया था कि खबरदार, कोई भी बाहर आके अगर किसी आम आदमी पार्टी का या कोई पत्रकार भी कोई स्कूलों में पहुंच जाए तो वहां का Education डिपार्टमेंट का विभाग का वो कर्मचारी सस्पेंड हो जाएगा। स्कूलों में ताले लगवा दिए थे क्योंकि स्कूलों की हालत इतनी बुरी है, स्कूलों की हालत इतनी बुरी है, वहां पे मवेशी घूम रहे थे, वहां पे स्कूलों में क्लासरूम में ब्लैक बोर्ड और स्मार्ट क्लास की तो बात दूर रही, वहां पे मवेशी घूम रहे थे।
Welcome to
ये बात पहली बात। दूसरी बात, दिल्ली का जो Education मॉडल है उसमें मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है, उसमें यूएन ने बोला है, उसमें जब ट्रंप की वाइफ आई थी वो दिल्ली के स्कूल्स देखने गई थी, तो इसमें तो हजारों स्टडीज हो चुकी हैं, यूनाइटेड नेशन से लेकर कितने पीएचडी स्कॉलर्स ने इस पे लिख दिया है। तो दिल्ली के Education मॉडल के बारे में तो मैं मुझे बोलने की कोई जरूरत नहीं है, इनफ कवरेज हो चुकी है सब जगह। तीसरी बात, शीला दीक्षित के टाइम में जितने प्राइवेट स्कूल से जो इन लोगों ने साठगांठ करी हुई थी और प्राइवेट स्कूल्स इस तरह मशरूम कर रहे थे, आप देखिए कितनी रिपोर्ट निकली है जब से आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली में बनी है, वो सारे प्राइवेट स्कूल्स बंद हो रहे हैं क्योंकि दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने अच्छे हो गए हैं कि लोगों ने प्राइवेट स्कूल से बच्चों को निकाल के और सरकारी स्कूलों में डाला है। तो Education मॉडल जहां तक है दिल्ली का, मैं आपके चैनल पे पूरे जिम्मेदारी से बोल सकती हूँ कि पूरे देश में इससे बेटर Education मॉडल कहीं पे नहीं है। जहां तक Health की बात है, आप देखिए ये तो पूरा देश जानता है कि Punjab में Health सर्विसेज इतनी खराब चल रही हैं कि एक कैंसर एक्सप्रेस चलती है। लोग, Punjab के लोग दूसरे स्टेट्स में जाते हैं अपना इलाज करवाने के लिए क्योंकि Punjab में Health में इतनी बुरी हालत है। और तीसरी बात, अगर अगर आपके यहाँ आपने इतना अच्छा काम किया था तो आपको क्यों आपके ही जो Amarinder Singh जी हैं वो बोल रहे हैं कि मुझे तो पाकिस्तान से फोन आते थे, वहां से मुझे बताया जाता था कि मंत्रिमंडल में किसको रखना चाहिए और किसको नहीं रखना चाहिए। तो इस बात का आप खुलासा करिए कि क्या क्यों इस तरह की वक्तव्य आपके वो दे रहे हैं। और जहां तक कांग्रेस की हालत की बात है तो उसको में तो मुझे कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। आपके अपने नेता रोज बोलते हैं, कभी जाखड़ जी बोलते हैं, कभी सिद्धू जी बोलते हैं, कभी मनीष तिवारी बोलते हैं, अश्विनी कुमार बोलते हैं कि Punjab में कांग्रेस की कितनी हालत है।
आपने क्लैरिफिकेशन दिया लेकिन आपने उस डेटा को काउंटर नहीं किया जो गुरदीप ने दिया स्कूलों के बारे में। खैर अब मुझे स्कूल से भी आगे बढ़ना है।
मैं मैं इस पे बोल देता हूँ।
वो तो गुरदीप कुछ भी मनगढ़ंत डेटा देके बोलते हैं।
नहीं नहीं, मैं मैं बोलता हूँ,
आप आप
नहीं तो आपके पास डेटा है तो आप भी दीजिए।
मनगढ़ंत नहीं। नहीं नहीं नहीं,
बिल्कुल, हमने बीस हजार नए क्लासरूम बनाए हैं दिल्ली में, और दिल्ली में जो पास परसेंटेज है वो शीला दीक्षित के टाइम से कहीं थाउजेंड टाइम्स बेटर है।
हाँ, इस पे भी, इस पे भी
99% दिल्ली में पास परसेंटेज आया है।
97% हुए इस साल, पिछले साल 82.61% थे, शीला जी के टाइम पे 99.45 था।
और Punjab का पास परसेंटेज क्या है सबल जी बताइए, बताइए Punjab का पास, पास परसेंटेज क्या है?
अरे एक मिनट, अभी रीना जी, रीना जी, अब मैं अब मैं आप चूंकि आपने तो केवल रिटोरिक बात की, कुछ भी मेरे को, अब सुनिए सुनिए मेरी बात
रिटोरिक बात नहीं की मैंने, मैंने आपको
एक मिनट, एक एक करके, एक एक करके, एक
मेरी बात,
पॉइंट टू पॉइंट बात की।
एक करके,
आप मुझे इस बात का जवाब दीजिए, आप इस बात का जवाब दीजिए कि जो रेते की जो पूरी रेते की जो तस्करी चल रही है उस पे सीधे सीधे Channi जी की शय है कि नहीं है, इस बात का आप जवाब दीजिए।
आप मेरी बात, अब पॉइंट टू पॉइंट एक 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 करके, आप, हाँ, अब मैं एक एक करके आपकी सब बात होगा।
सबसे पहले इसी बात का जवाब दीजिए आप कि
पहले आप, नहीं नहीं, इस पे दूंगा
हाँ, एक एक, just hang
रेते की जो तस्करी चल
मैं, इसको अवॉइड नहीं करूंगा
on, just hang on
रही है,
रीना जी,
Reena ji, अब now let Gurdeep speak please.
जो कैश में पैसा बरामद हुआ है और जो ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए
Reena ji, रीना जी, रीना जी,
Reena ji सुन लेते हैं अब गुरदीप
Channi जी के जो
देखिए,
को।
जो
रीना जी
आम आदमी पार्टी के, सुनिए,
नेफ्यू थे वो पैसा लेते थे कि नहीं लेते थे?
allow him to speak please. हाँ बोलिए गुरदीप।
आम आदमी पार्टी को ट्रेनिंग है कि दस आरोप लगाइए और एक पे जवाब मांगिए। मैं दस आरोप का जवाब देता हूं ना, आप एक पे क्यों मांगते हैं? मैं रेते पे भी जवाब दूंगा। अब एक एक करके, पहली बात, कोई भी दर्शक गूगल कर ले, Punjab में छह लाख स्टूडेंट सरकारी स्कूल में बढ़े हैं और आपके यहाँ डेढ़ से पौने दो लाख कम हुए हैं सेम पीरियड में। ये पूरा ऑफिशियल रिकॉर्ड इंटरनेट पे है, मैं इसमें झूठ नहीं बोल रहा हूँ, कोई भी दर्शक इसको गूगल कर सकता है। आजकल ट्रांसपेरेंसी का जमाना गूगल पे तो है। दूसरी बात, आपने बोला था बीस कॉलेजेस, आपने आठ साल में एक भी कॉलेज नहीं बनाया, एक भी यूनिवर्सिटी नहीं बनाई। फरवरी में Arvind Kejriwal जी ने एक नई यूनिवर्सिटी डिक्लेयर की है, वो भी तेरह एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूट्स को जोड़कर नाम चेंज करके, एक भी यूनिवर्सिटी नहीं बनाई आपने। Education का प्राइमरी से लेकर हायर Education तक का रिकॉर्ड ये सबके सामने है। आज दिल्ली के अंदर ढाई लाख बच्चा आता है, पास होता है और सवा लाख को एडमिशन मिलता है। आठ साल में बाकी सवा लाख के लिए आपने कुछ नहीं किया। वो एनसीआर में और बाकी देश के शहरों में जाके ढूंढता है या ऑनलाइन वो एडमिशन लेता है। ये इस देश दिल्ली की सच्चाई है। दूसरी बात, आपने कहा कि डेटा की बात है एक एक करके, ठीक है, आपने हॉस्पिटल्स की बात की। सच ये है कि एक भी हॉस्पिटल पिछले साल तक नहीं बना था। शीला जी के टाइम पे सोलह हॉस्पिटल शुरू हुए थे। आप कहें तो मैं पूरे नाम पढ़ के सुना दूं, आरटीआई में आप ही की सरकार ने भी जवाब भी दिया। सोलह हॉस्पिटल 2013 में शुरू हुए थे, 21 में कोविड की सेकेंड वेव तक आप पूरे नहीं कर पाए। और क्यों नहीं पूरे कर पाए, उसका कारण है ये जो चीजें होती हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, वो होता है केपेक्स में, सरकार का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। बीस साल में पांच साल आपकी सरकार थी इसके पहले और पंद्रह साल शीला जी की थी। शीला जी की सरकार में नीलू जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था उसमें जो इंक्रीज होता था, पहले पांच साल में एक सौ दो परसेंट था, दूसरे पांच साल में चौवन परसेंट, तीसरे में इक्यावन परसेंट। केजरीवाल जी के टाइम पे इंक्रीज नहीं, पांच साल का केपेक्स माइनस बारह परसेंट हुआ, माइनस बारह परसेंट। इसलिए आप ना कोई कॉलेज बना पाए, ना आप कोई यूनिवर्सिटी बना पाए। ये जो आप यूएन स्टडी करता है, यही तो, यही तो प्रोपेगेंडा आपको आता है, आपको काम नहीं आता है कि यूएन स्टडी करता है। यूएन ने तो अभी पॉल्यूशन का स्मॉग टावर भी स्टडी किया था, एक सीपी में स्मॉग टावर बना दिया। किसी ने क्या आम आदमी पार्टी की सरकार में पढ़ाई नहीं की है कि दिल्ली में कितना पॉल्यूशन होता है, कितने क्यूबिक फीट हवा है और एक टावर कितने क्यूबिक फीट सोख सकता है? लेकिन दिखा दिया कि हम टावर से नहीं, नहीं, मैं, मैं एक,
चलिए मुझे लगता है, नहीं मुझे लगता है कि ये Health और Education
नहीं नहीं, आप आप
एक मिनट, मैं
इंडिकेटर्स, नहीं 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 एक मिनट, रीना
सब्बल जी
नीलू, नीलू,
जी
से ये पूछिए, आप, आपने Punjab का बताइए, आप Punjab में आपने क्या
मैं मैं कुछ ही सेकंड में अपनी बात पूरी करूंगा। एक मिनट रीना जी,
एक सेकेंड,
किया पांच साल में?
रीना जी मैं Punjab पे भी बताऊंगा।
पांच साल में क्या किया आपने?
दो बातें, दो, दो बातें, दो बातें पूरी करने दीजिए।
बहुत संक्षेप में, क्योंकि मुझे आगे भी बढ़ना है, ये Health और Education इंडिकेटर्स पर अटक नहीं सकता पूरा शो।
नहीं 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 नीलू, आगे बढ़ना नहीं, यही तो इशू है।
हाँ
देखिए, जब ये आए थे बारह में, Delhi was the greenest capital of the world, ये तो सच है। आज Delhi is the most polluted capital of the world in ranking.
बारह में Delhi was the greenest capital of the world.
Yes yes, देखिए, अरे रीना जी आपको नहीं मालूम, आप अरे आप देखिए ना, आज रीना जी, रीना जी, रीना जी झूठ मैं अभी आपको निकाल के दिखा देता हूँ।
Never, never. Pollution has gone down by 25%. Gurdeep ji does not, आप इस तरह झूठ मत बोलिए। हाँ सब्बल जी, मैं बिल्कुल गूगल करिए, थोड़ा गूगल आप भी कर लीजिए।
देख आप, आ, मैं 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 Reena जी मेरे को डेटा पे चैलेंज मत कीजिए।
Centre for science and environment की रिपोर्ट है, centre for science and environment, अरे can I complete?
नहीं, मेरे को इस पे
Centre for science and environment की रिपोर्ट है कि आम आदमी पार्टी के कार्यकाल में pollution PM 2.5 has gone down by 25%। I also have data. अगर Punjab में
which which ईयर के रेफरेंस में, which year के रेफरेंस में आपके टाइम पे Delhi is the tenth most polluted city of the world and most polluted.
और आपके टाइम में भी उतनी he Polluted थी। I will give you more data.
चलिए, नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक minute Reena ji, Reena ji, I have to, I have, I have to now,
75% of the pollution in Delhi comes from outside Delhi.
ये पढ़िए, पढ़िए बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट पढ़ लीजिए अगर आपको दिख रहा है, शीला दीक्षित के टाइम पे पढ़ लीजिए।
चलिए, now the people will decide जो Health,
अब दूसरी बात नहीं, इसलिए मेरे को इसलिए बात करनी है
People will decide.
No no no,
Uh, let the people decide.
क्योंकि इन्होंने रेते की बात की। नीलू, रेते की बात पे जवाब देना जरूरी है।
हाँ ठीक है, आप
No, no, Neelu, I, I need, I need time to, uh, I need time to also,
no no, my, I
business standard,
uh, no, no,
have to go, no no, I, I have to go on to my next point also.
business standard की एक खबर है, मैं किसी फर्जी
I have a limitation.
give me time to rebut, uh, uh, Niru, give me
Website की खबर नहीं दिखाता हूं।
No, no, I will give you time to re-, to
time to rebut.
रेते पे, रेते पे आपने मांगा था, रेते पे जवाब ले लीजिए।
rebut, but
आप जवाब दीजिए, दिल्ली जल बोर्ड है जो रेता खनन भी उसके अंडर में आता है, उसमें आपने आठ साल से सेम कॉन्ट्रैक्ट दिए रहे।
नहीं, नहीं, आप, आप Punjab की बात करिए Balji, why you obsessed with Delhi?
अभी पिछले महीने, एक मिनट रीना जी, रीना जी, अरे रीना जी क्यों डरते हैं आप? जहां, क्योंकि आप
Why don't you talk about आपने Punjab में क्या किया?
नहीं नहीं, गुरदीप, गुरदीप
जहां पे रूल कर रहे हैं
आप Punjab में
एक सेकंड, गुरदीप,
वहां का कुछ, अरे नहीं नहीं, आप जहां पे रूल कर रहे हैं, अरे एक मिनट रीना जी, री, री, अच्छा एक बात बताइए, नहीं नहीं
इतना बढ़िया सब कुछ चल रहा है, तो हर साल Punjab का तीस हजार यूथ माइग्रेट क्यों करता है? ऐसा क्यों होता है कि सारा यूथ जो है Punjab का वो विदेश जा रहा है? अगर आप इतनी अच्छी हायर
नीलू इनको चुप कराइए क्योंकि ये इनके ऊपर से
रीना जी, रीना जी,
Education दे रहे हैं Punjab में,
माइग्रेशन पे भी
रीना ji,
तो why is the youth migration?
बोलता हूं, माइग्रेशन पे भी बोलूंगा। पहले तो नीलू इसी हफ्ते लोकपाल पे जब शिकायत गई, आनन फानन में कॉन्ट्रैक्ट रद्द किए, करोड़ों का कवर अप करने की कोशिश की है। इसी हफ्ते राघव चड्ढा उसके चेयरमैन हैं, इसी हफ्ते लोकपाल की शिकायत के बाद आठ साल बाद वो टेंडर उन्होंने अभी कैंसिल किए हैं जिसको एक्सटेंशन दिया था। <clears throat> और दूसरी बात, माइग्रेशन, दिल्ली में तो आप आठ साल से काम कर रहे हैं ना, दिल्ली से कितना माइग्रेशन आपने रोक लिया बाहर जाने में?
दिल्ली से कोई माइग्रेशन नहीं होता सब्बल जी, दिल्ली में इन माइग्रेशन होता है क्योंकि आसपास की सरकारें कुछ नहीं कर रही हैं, इसलिए बाहर से, बाहर से लोग दिल्ली में काम ढूंढने आते हैं।
दिल्ली में माइग्रेशन नहीं होता, दिल्ली से कोई विदेशों में नहीं जा रहा है, दिल्ली से कोई विदेशों में नहीं जा रहा, दिल्ली से कोई बेंगलोर नहीं जा रहा, दिल्ली से कोई कनाडा नहीं जा रहा, दिल्ली से कोई यूएस नहीं जा रहा,
दिल्ली से आप बताइए ना, दिल्ली से कहाँ जा रहे हैं लोग? दिल्ली से कहाँ जा रहे हैं लोग? जिस तरह का माइग्रेशन यूथ का Punjab से हो रहा है, पूरे देश में कहीं नहीं हो रहा है माइग्रेशन।
दिल्ली से कोई माइग्रेशन नहीं हो रहा है।
ये देखिए, आप दोनों ने, आप दोनों ने, नहीं नहीं सुन लीजिए एक मिनट, आप दोनों ने बात कर ली है, Health की हमने बात कर ली है, हमने Education की बात कर ली, आपने एनवायरनमेंट की
दिल्ली से कोई माइग्रेशन नहीं हो रहा है।
नहीं, अभी तक सबल जी ने ये नहीं बताया
बात कर ली। नो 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 रीना,
नहीं नहीं,
कि पांच साल में इन्होंने क्या किया। इन्होंने ये
हाँ
नहीं नहीं, we have also spoken enough about
गिना दिया कि दिल्ली में क्या नहीं हुआ।
अब मैं उस पर भी आ जाता हूँ
corruption.
इन्होंने पांच साल
नीलू।
Reena,
में क्या किया, क्योंकि इन्होंने कुछ किया ही नहीं पांच साल में।
हाँ मैं बताता
Reena
इन्होंने किया
हूँ,
ji, Reena ji,
होता तो ये बताते पांच साल में क्या किया।
मैं पांच साल का रिकॉर्ड भी देता हूँ
Reena ji,
पांच साल में कितनी यूनिवर्सिटी खोली इन्होंने Punjab में, पांच साल में कितने स्कूल खोले, कितने अस्पताल
आपको। हाँ हाँ, पांच साल का रिकॉर्ड भी देता हूँ।
रीना जी,
खोले पांच साल में,
अब
रीना जी, मुझे,
और कैसे Punjab को इन्होंने कर्जे में
रीना जी, रीना जी,
रीना जी,
डुबो दिया पांच साल में।
आपको मैंने पहले Delhi Model पे बोला, मैं Punjab मॉडल पे भी बोल देता हूँ।
रीना जी, मुझे एक डेढ़ घंटे चाहिए होंगे इस पूरे प्रोग्राम के लिए, वो आपके पास भी नहीं है ना हमारे पास है, इसलिए मुझे जानना है। अब मुझे ये बताइए, आप दोनों ने बात कर ली सारे इंडिकेटर्स को लेकर, करप्शन, Health, एनवायरनमेंट, Education, हमने सबकी बात कर ली, आप दोनों ने एक दूसरे के तरफ पॉइंट्स रखे हैं।
नहीं।
Now let the people decide what is the reality. But my next point to Reena is, you are very confident कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। आपको क्या लगता है क्यों लोग आम आदमी पार्टी को वोट देंगे? क्योंकि बहुत सारे ऐसे पॉकेट्स हैं जहां पर लोगों का ये कहना है, और मैंने एक नहीं पता नहीं कितने पॉलिटिकल एनालिस्ट से बात की और उनका ये मानना है कि आम आदमी पार्टी ने एक बलून क्रिएट करके रखा हुआ है। They themselves are not confident whether they will form the government, whether they will, uh, uh, will really come back to power. They are not confident. तो ये क्यों है? आपने एक बड़ा सा गुब्बारा फुलाया बट आप कॉन्फिडेंट नहीं है कि आप सरकार बना पाएंगे। तो ये क्या, uh, क्या है ये phenomena?
सी नीरू, आप देखिए कि जब भी ऐसा होता है कि सारे के सारे मिलके आम आदमी पार्टी को गाली देने लगते हैं, वो एग्जैक्टली वही Punjab में हो रहा है। ये लोग एक दूसरे के ऊपर कोई सवाल नहीं उठाते और ये आपस में मिलके सिर्फ आम आदमी पार्टी को गाली दे रहे हैं। इसका मतलब है कि आम आदमी पार्टी जीत रही है, पहली बात। दूसरी बात, जिस तरह के बयान प्रियंका गांधी और Rahul Gandhi जी ने पिछले दो दिन में दिए हैं कि Punjab में आग लग जाएगी और भैयों को बाहर निकालो, वैसे तो ये अपने आप को देश की सबसे बड़ी सेक्युलर पार्टी मानते हैं, तो इस तरह के बयान क्यों दे रहे हैं? इस, ये बयान ऐसे इसीलिए आ रहे हैं क्योंकि बुरी तरह डरे हुए हैं, इनको पता है कि हारने वाले हैं, जमानत जब्त होने वाली है और ये इस समय डेस्परेट हैं और बहुत डरे हुए हैं। जब भी इस तरह के बयान आते हैं, यही आप, आपको याद होगा कि शीला दीक्षित जी के टाइम में भी दिल्ली में भी यही हुआ था, उसी तरह सेम हिस्ट्री रिपीट होने वाली है Punjab में, कांग्रेस का सफाया होने वाला है और इसके लिए सिर्फ कांग्रेस ही कांग्रेस जिम्मेदार है, क्योंकि इन्होंने अगर पिछले पांच साल में कुछ काम किया होता तो आज इनके पास दिखाने के लिए होता कि हमने पांच साल में क्या किया है। हम सिर्फ पॉजिटिव कैंपेनिंग कर रहे हैं, हम कह रहे हैं हमने दिल्ली में जो काम किया है, जो दिल्ली में ट्रांसफॉर्मेशन किया है, उसी तरह का ट्रांसफॉर्मेशन हम Punjab में करेंगे। और Punjab की आवाम को पता है कि अकालियों में और कांग्रेस में कोई अंतर नहीं है और इस समय इस बार वो एक third party को जिताने वाले हैं।
Now let, let me now let me get an answer from Gurdeep on this. Let me get an answer from Gurdeep on this. Gurdeep, आप बताइए कि आपको क्यों लगता है कि कांग्रेस जीतेगी? क्योंकि जितनी भी जो पॉइंट्स अभी रीना ने बताया कि कल चर, Charanjit Singh Channi का जो बयान आया कि यूपी के भैया नहीं आ सकते Punjab में, वो वाकई में एक ऐसा बयान था जो कांग्रेस से कभी एक्सपेक्टेड नहीं था कि इस, और बल्कि कांग्रेस की तुलना शिवसेना से की गई कि ये तो शिवसेना जैसी बातें कांग्रेस कर रही है, और वाकई में लोगों को सरप्राइजिंग लगा कि कांग्रेस ऐसी बात क्यों कर सकती थी। तो क्या ये डेस्पिरेशन से भरा एक स्टेटमेंट था Channi जी का?
नीलू, पहले तो आपने Channi जी को मिसकोट किया। Channi जी ने ये नहीं बोला कि यूपी के लोग नहीं आ सकते, दिल्ली के लोग नहीं, उन्होंने कहा यूपी और दिल्ली के लोग राज नहीं कर सकते, लोगों के बारे में नहीं बोला था, जो वहां पे सीएम बनना चाहते हैं उनके बारे में बोला था। और क्या, क्या गुजरात में कोई पंजाब का आदमी मुख्यमंत्री बन सकता है? तमिलनाडु में कोई दिल्ली का जाके मुख्यमंत्री बन सकता है? असम में कोई हरियाणा का सीएम जाके वहां पे सीएम की दावेदारी कर सकता है? ये इस देश का फेडरल स्ट्रक्चर है। ये बात बोली थी, लोगों के आने पे कोई बात नहीं बोली गई, उसको मिसकोट ना किया जाए। और जो अगर आम आदमी पार्टी को इतना इस पे परेशानी हो रही है तो पहले आम आदमी पार्टी ये तय करे कि उसकी अपनी पॉलिसी क्या है, और मैं बताता हूं क्यों। दिल्ली का मैक्सिमम यूथ और पंजाब का भी काफी बड़ा पढ़ा लिखा यूथ वो हरियाणा के शहरों में, खासतौर पे गुड़गांव में, फरीदाबाद में नौकरी करता है, आज भी कर रहा है। दिल्ली का बहुत बड़ा चंक जा रहा है। सरकार में आज दिल्ली में कौन है? Arvind Kejriwal. हरियाणा ने वहां के 75% जॉब रिजर्व कर दिए हरियाणा गवर्नमेंट, हरियाणा के लोगों के लिए, यानी दिल्ली के लोग उसमें हरियाणा में 75% सीटों पे अब अप्लाई नहीं कर सकते। आज ही सुप्रीम कोर्ट ने इसको टेम्परेरीली अपहेल्ड भी किया। इस पे आम आदमी पार्टी का क्या रिएक्शन है? अपने सोचे ना कि पंजाब के लोग वहां जाके काम नहीं कर सकते, दिल्ली के लोग वहां जाके काम नहीं कर पाएंगे, और दिल्ली में तो आज अब मुख्यमंत्री है, पंजाब में तो जब रिजल्ट आएगा सो आएगा। आज आपकी क्या पॉलिसी है इस पे बताइए। आज दिल्ली के लोगों से जॉब छीन लिया हरियाणा के लोगों सरकार ने, उस पर आपकी क्या पॉलिसी है, उस पर बात कीजिए। Channi जी ने तो रोका नहीं वहां दिल्ली के लोगों को पंजाब आने से, लेकिन पंजाब के लोगों को और दिल्ली के लोगों को हरियाणा गवर्नमेंट ने रोक दिया है। अब आप बताइए आपकी क्या पॉलिसी है इस पे, आप सरकार में हैं। मेरे स्पष्ट लोगों की जानकारी के लिए मैं स्पष्ट सवाल पूछ रहा हूं।
बताइए Reena ji, you want to say something on this?
What is the question?
Question is, Haryana सरकार ने 75% सीटें रिजर्व कर दी हैं जॉब्स में हरियाणा के लोगों के लिए, जो आज कोर्ट में मामला गया, कोर्ट ने उसको टर्न डाउन नहीं किया।
No, question is raised by Gurdeep.
दिल्ली का बच्चा हरियाणा में जॉब करने जाता है, गुड़गांव में जॉब करता है, अब वो उन जॉब पे अप्लाई नहीं कर पाएगा। और ये केवल क्लास 3 क्लास 4 की जॉब नहीं है, पढ़े लिखे लोगों की जॉब भी हो रही है, 50,000 तक की सैलरी की बात कर रहे हैं। इस पे क्या आम आदमी पार्टी का कहना है? वो क्या इसको मानती है या इसको रोकेगी?
आम आदमी पार्टी का ये कहना है कि हम दिल्ली में ही यूथ के लिए और बड़ी से बड़ी नौकरियों का इंतजाम करेंगे। I mean, it's a, it's a, it's a federal, it's not a, it's an issue which is outside our state.
आप रोकेंगे नहीं?
So what, what are we going to do about it?
नहीं, आप, आप politically आपके स्टेट नहीं, ये इसलिए हो रहा है नीलू
आपसे सवाल पूछा गया।
नहीं, नहीं, जो ये Channi जी, जो Channi जी का बयान था
जी, अब मैं इसका, इसका नहीं, नीलू जी,
No, it's very interesting.
उसके संदर्भ में ये सवाल उठाया
नीलू जी, नहीं,
Neeru, Neeru, it's very
Gurdeep ने।
नहीं, एक रीना जी, रीना जी, आपको शायद अपनी पार्टी की पॉलिसी नहीं पता।
clear. नहीं, नहीं, it's very clear. तो गुरदीप जी, गुरदीप जी, आप, uh, Gurdeep ji, can you talk about what you have done in Punjab and what is your vision for Punjab, आप अलानी फलानी आम आदमी पार्टी इसके उसके बारे में सबके बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस की क्या पॉलिसी है, कांग्रेस ने क्या किया, कांग्रेस ने क्यों पंजाब को लूटा और आगे पांच साल में कांग्रेस का क्या विजन है, वो उसके बारे में आपने कुछ नहीं बोला।
एक मिनट सुनिए, सुनिए मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए इस पे please. नहीं, नहीं, इसलिए इंपॉर्टेंट है। नीलू, ये इसलिए इंपॉर्टेंट, मैं वो भी आ रहा हूं जी, नहीं मेरे को इसलिए करनी है क्योंकि आप, हाँ
और आपके जो नेता ये कह रहे हैं कि जो कि पंजाब में आग लग जाएगी, इस तरह के शर्मनाक बयान दे रहे हैं, पोलराइज करना चाह रहे हैं क्योंकि आप हार रहे हैं, उस पर आपने कोई जवाब नहीं दिया।
एक मिनट
आप सिर्फ सवाल पूछ रहे हैं, सवाल
चलिए मैं गुरदीप से टिप्पणी लूंगी और उसके बाद एक एक सवाल और करूंगी, इसके
नीलू, नीलू मेरे को इसका जवाब,
आप न्यूज में
बाद प्रोग्राम मुझे खत्म
नीलू
पूछ रहे हैं, आप जवाब
करना है।
please, I want to answer this, I want to answer
दीजिए।
हाँ, Yes Gurdeep.
this. देखिए, पहले तो रीना जी को शायद मालूम नहीं है, Arvind Kejriwal जी ने गोवा में प्रॉमिस किया है कि वहां के लोगों के लिए 80% जॉब रिजर्व करेंगे।
सर मुझे सब मालूम है, मैं पार्टी की प्रवक्ता हूँ, पार्टी की प्रवक्ता हूँ, पार्टी के मैनिफेस्टो मैं लिखती हूँ, मुझे मालूम है।
उत्तराखंड, उत्तराखंड में आपने प्रॉमिस किया, इसलिए आप हरियाणा में जब जॉब छिन रही है दिल्ली वालों की, जब दिल्ली वालों की जॉब हरियाणा छीन रहा है, आप इसलिए नहीं बोल सकते हैं क्योंकि आपने खुद यही वायदे किए गोवा में और उत्तराखंड में। दूसरी बात, मैं पंजाब की बात इसलिए आपसे पूछ रहा हूं, दिल्ली की बात है, क्योंकि आप Delhi Model लेके पहुंचे हैं पंजाब में। Delhi Model, उसका कितना फर्जी मॉडल है मैं आपको सुना रहा हूं। अभी आपने एक और बात बोली कि, कि Amarinder Singh जी ने बोला पाकिस्तान से, नहीं एक मिनट, क्योंकि आप केवल झूठ बोल रहे हैं ना।
फर्जी मॉडल है तो तब भी दिल्ली के लोगों ने तीन बार हमें वोट दिया है। आप बताइए, अगर हमारा मॉडल फर्जी है तो कांग्रेस का सफाया क्यों हो गया दिल्ली से?
अब, अब सुनिए, आपने बोला, आपने बोला रीना जी, रीना जी आपने बोला, अब अरे पूरी सुनिए ना बात।
हमारा मॉडल फर्जी है।
आपने बोला Amarinder Singh जी, Amarinder Singh जी ने बोला, आपने बोला Amarinder Singh जी ने बोला उनको पाकिस्तान से फोन आते थे, इमरान खान का फोन आया था, उन्होंने कहा था, और आपने फटाफट इसको प्रचारित किया, किया बिना ये चेक किए कि जब Amarinder Singh जी की गवर्नमेंट बनी थी और जब नवजोत सिद्धू मंत्री बने थे तब इमरान खान प्रधानमंत्री थे ही नहीं वहां पे, तो एज अ प्रधानमंत्री फोन नहीं कर सकते कि फैक्ट चेक कोई नहीं करेगा।
अब मैं सुनी तो रही हूँ, सुन रही हूँ, मैं पैंतालीस मिनट से सुन रही हूँ आपकी बात।
लेकिन Kumar Vishwas ने कल सबके सामने बताया कि Arvind Kejriwal पंजाब के टेररिस्टों के साथ मिलकर अपनी फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं, उस पर आप एक शब्द नहीं बोलेंगे क्योंकि आप केवल वही बातें बोलना चाहते हैं जो दूसरों को बदनाम करें। लेकिन इस पे एज अ जिम्मेदार राजनीतिक पार्टी आपने क्यों नहीं जवाब दिया? अभी कल Kumar Vishwas ने कल बोला, सब जगह बोला, आपने सब मीडिया को नोटिस दिए, कोई इसको डिस्कस नहीं करेगा। क्यों? डेमोक्रेसी में केवल आपको आरोप है, अधिकार है आरोप लगाने का। आज आप बताइए कि Kumar Vishwas संस्थापक मेंबर थे आम आदमी पार्टी के, वो ये कह रहे हैं कि Arvind Kejriwal खालिस्तानी टेररिस्टों के साथ मिले हुए हैं, आप क्यों नहीं बोलेंगे? आप हमसे पूछेंगे पंजाब में जिन्होंने पंजाब को टेररिज्म से निकाला है, और आप की पार्टी के लोग Arvind Kejriwal और Kumar Vishwas दोनों ने हिंदू सिख करने की कोशिश की है, और आप हमें कह रहे हैं हम पोलराइज कर रहे हैं। हम पोलराइज नहीं कर रहे हैं। आप जब पोलराइजेशन कर रहे हैं, हम उस,
नहीं, आ, Rahul Gandhi जी ने क्यों बोला कि Rahul Gandhi जी ने क्यों बोला कि पंजाब में आग लग जाएगी?
आप Kumar Vishwas की बात पे जवाब दे दीजिए मुझे, मैं चुप हो जाऊंगा।
आप बताइए। Kumar Vishwas is not part of the party.
आप
Why should I comment on Kumar Vishwas?
he was founder member, वो तभी की बात कर रहा है, पिछले चुनाव में वो आपकी पार्टी के साथ था,
Rahul Gandhi ji is your leader. Rahul Gandhi is your existing leader, a
देखिए, आप
पिछले
disgruntled member that
दोनों को आरोप लगाने
चुनाव में वो जबकि बात
is thrown out of the party.
का पूरा freedom है एक
I will not comment.
सुना रहा है, Kumar
दूसरे के ऊपर, लेकिन I am
You tell
Vishwas was your,
I am constrained with the time
me, you tell me. आपके
he was
limitation.
Supremo हैं, आपकी, आपके सुप्रीमो
your leader, वो तब की बात बता रहा है, वो on
Gurdeep, Reena,
है वो। आप बताइए कि वो क्यों बोल रहे हैं ऐसे, और प्रियंका वाड्रा जी क्यों बोल रही हैं?
रिकॉर्ड बता रहा है। क्या केवल Arvind Kejriwal केवल Arvind Kejriwal आरोप लगा सकते हैं सब पे बेबुनियाद आरोप?
प्रियंका वाड्रा जी जब यूपी में जब चुनाव होते हैं तो वो यूपी की बहू बन जाती है, Punjab में
आज तक शीला दीक्षित पे जो आरोप लगाए कोई प्रूव नहीं किए। नहीं नहीं
गुरदीप,
चुनाव होते तो Punjab की बहू बन जाती
नहीं नहीं नीलू
गुरदीप, रीना जी,
है वो।
ऐसा है क्योंकि आम आदमी पार्टी केवल आरोप, इन्होंने शीला दीक्षित पे आरोप लगाए, मनमोहन सिंह जी पे आरोप लगाए, कपिल सिब्बल पे आरोप लगाए, मजीठिया पे माफी मांगी और सबसे माफी मांगी। ये जिस पे मर्जी आरोप लगाए। Kumar Vishwas इनका पिछले इलेक्शन में लीडर था, संस्थापक मेंबर था, वो बात करेगा तो उसकी बात नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे बताइए? इस देश के लोगों को क्या आपको कोई आंसर नहीं देना है? या आप महाराजा हैं, आप इतने बड़े डिक्टेटर हैं कि आपसे कोई सवाल नहीं पूछेगा।
आप बताइए ना, आप बताइए, Rahul गांधी जी ने जो जवाब, जो Rahul Gandhi जी ने जो बयान दिया, आप उस पर क्यों नहीं बता रहे? आपको शर्म आ रही है कि उन्होंने बयान दिया?
बताइए, मैं दूंगा जवाब।
दीजिए जवाब, क्यों बोल रहे हैं वो, क्यों पोलराइज कर रहे हैं वो?
बताइए कौन सा बयान, कौन सा बयान मुझे बताइए, मैं बोलता हूं उसका जवाब। आप मुझे,
उन्होंने आपको, आप अपने लीडर के बयान नहीं सुनते आप?
आप मुझे बताइए, मैं जवाब देने को तैयार हूं, आप बताइए
उन्होंने कहा कि Punjab में आग लग जाएगी, इसका क्या मतलब हुआ?
किस चीज के बारे में बोला ये बताइए।
कि अगर कांग्रेस पार्टी नहीं आती है तो Punjab में आग लग जाएगी, ये बोला उन्होंने, बिल्कुल यही बोला।
Rahul Gandhi ने ये नहीं बोला। आप बताइए नीलू, आप दिखाइए ये स्टेटमेंट।
आप गूगल करिए,
नहीं नहीं, देखिए आप आज चीजों को ट्विस्ट करते हैं।
करिए गूगल करिए सर, सबसे बैठ के आप गूगल गूगल गा रहे हैं, थोड़ा गूगल कर लीजिए।
ये बोला है कि अगर जो लोग टेररिस्टों के घर में खाना खाते हैं, Arvind Kejriwal ने पिछले चुनाव में खालिस्तान लिबरेशन फोर्स के कुलविंदर के घर में खाना खाया। पिछले चुनाव में आपके लोग जरनैल सिंह जी जिनकी डेथ हो गई है, उन्होंने खालिस्तानियों के साथ वहां पे सपोर्ट लिया था कनाडा में और लंदन में, उनकी बात कर रहे थे कि अगर ऐसे लोग Punjab संभालेंगे तो आग लगेगी।
और आपके, आप, आपके और आपके मुख्यमंत्री सीधे पाकिस्तान से निर्देश ले रहे
आप क्यों, क्यों गए थे?
चलिए मुझे
थे, तो फिर हम
मैंने कहा
अब
बोलते हैं कि आपकी सरकार
वो भाई तब
नहीं नहीं, मुझे अब ये
पाकिस्तान चला रही है।
मैं तो आपको बता दिया।
बहस बिल्कुल टाइम बिल्कुल
देखिए आप, आप
No, no, we are just digressing news, there's no point.
खत्म हो रहा है, सुनिए
I am not digressing, आप केवल चीजें हम बता रहे हैं। आप अगर टेररिज्म को वहां पे फैलाने की कोशिश करेंगे, आपके नेता अगर टेररिस्टों के साथ उठेंगे बैठेंगे तो आग लगेगी।
आप ये बताइए कि हम दिल्ली में, हम दिल्ली में
और इसीलिए, और हम जानते हैं,
रीना जी, रीना जी और
25%
हमने Chief
गुरदीप,
Education पे खर्च करते हैं, आप बताइए आप Punjab में कितना प्रतिशत Education पे खर्च करते हैं?
Minister रीना जी, आप, आप, आप Punjab में नहीं रहे। बेअंत सिंह जी ने, बेअंत सिंह जी की जान गई वहां पे, बेअंत सिंह जी की जान गई, हजारों कांग्रेस वर्कर्स की जान गई है टेररिज्म में।
चलिए अब सिर्फ बहुत कुछ घंटे रह गए, अब जनता को डिसाइड कर लेने देते हैं, मेरे पास समय बहुत कम है, अब I have to wind up the show.
आप टेररिज्म में, टेररिज्म में वापस नहीं जाने देंगे Punjab को, इसलिए हम लड़ रहे हैं आपसे, क्योंकि आप केवल प्रोपेगेंडा की बात करते हैं।
Gurdeep, मुझे वाइंड अप करना पड़ेगा शो। चलिए अब जितने भी लोग,
आपने पूरे शो में एक भी मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कि दिल्ली में आपने किया क्या। आपके
चलिए अब ये,
मैंने तो सारा जवाब दिया दिल्ली में क्या किया।
दिल्ली में नहीं, नहीं, वो तो दर्शक तय कर लेंगे।
चलिए ठीक है, ठीक है, चलिए अब जितने भी दर्शक इस प्रोग्राम को देख रहे होंगे, आप अंदाजा लग गया होगा कि जिस तरीके से गुरदीप सप्पल और रीना गुप्ता ने आज बहस की है तो कितना टाइट कॉन्टेस्ट होगा, और तीनों रीजन्स में, चाहे वो मालवा हो, चाहे दुआबा हो, चाहे माझा हो, और अब कुछ ही घंटे रह गए हैं, जनता तय करेगी किस किसको लाएगी।
बिल्कुल।
लेकिन चीज़ें दोनों पार्टीज के लिए बहुत डिफिकल्ट इस समय नजर आ रही हैं। चाहे रीना गुप्ता जरूर इन इन दावों को कहें कि देखिए आम आदमी पार्टी की सरकार बनाएगी, और चाहे कांग्रेस ये कहे, दोनों के लिए इस समय एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और Punjab की जनता, जो कि मैं आपको खुद बता रही हूँ कि जो मैं देख कर आई हूँ अभी कुछ ही दिन पहले, वो एक विकल्प तलाश रहे हैं, लेकिन क्या वो विकल्प सही होगा, इस पर आपके फीडबैक का मुझे इंतजार रहेगा। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, Gurdeep Sappal, Reena Gupta ji, thank you so much for coming to NewsClick. Thank you.
Thank you, thank you.